दुनियों के सबसे खतरनाक लड़ाकू विमानों में से एक राफे भारतिय वायू सेना के बेडे में शामिल हो गया अब इंतजार था तो इसे आसमान में उड़ा कर दुश्मनों के छक्के चुड़ाने वाले तेज तर्राग पाइलेट्स की आसमान से देश की रक्षा करने की ये एहम जिम्मदारी मिली है भगवान शिव की नगरी काशी के रहने वाली शिवांगी सिंग्ग यानि वो पहली महिला पाइलेट होंगी जो फ्रांक्स मेंड राफेल लड़ाकू विमान उडाएंग kell काशिवासियों के साथ ही पूरे देश के लिए ये एतहासिक शण जब एक महिला तमाम वर्जनाय तोड़ कर राफे लड़ाकू विमान के साथ आस्मान में गोते लगाएंगे और दुश्मनों के नापाक इरादों को नाकाम करेंगे पियमोदी के संसदिय शेत्र वारणसी के फुलवरिया इलाकी की रहने वाली शिवांगी सिंग को महिला लड़ाकू पालटों के दूसरे बैच के हिस्से के रूप में साल 2017 में ही भारती वायू सेना में कमिशन मिला थी जिसके बाद से वो 340 किलोमीटर प्रतिघंटे की रफ्तार से दुनिया के सबसे तेज लांडिंग और टेक ओफ विमान मिग 21 को भी उडा चुकी ऐसे में राफेल उडाना उनके लिए कोई बड़ी चुनोती नहीं होगी राफेल उडाने के लिए ट्रेनिंग ले रही फ्लाइट लेटनेंट शिवांगी सिंग की ट्रेनिंग जैसे ही पूरी हो जाएगी उन्हें वायू सेना के अंबाला बेस पर 17 स्कौडरन गोल्डन एरो में शामिल कर लिया जाएगा शिवांगी सिंग इससे पहले विंग कमांडर अभिनंदन वर्धमान के साथ मिग फाइटर प्लेन थी उडा चुकी फ्लाइट लेटन शिवांगी सिंग पहले राजिस्थान के फौरवर्ड फाइटर बेस पर तैना थी यही से उन्होंने विंकमांडर अभिनंदन वत्मान के साथ उडान भरी पिता को है बेटी पर गर जिस पिता की बेटी देश सेवा के लिए लड़ा को विमान उडाने जा रही है उस पिता को भला अपनी बेटी पर कैसे गर्व नहीं होगा राफेल उडाने वाली पहली महिला पालेट बनने जारही शिवांगी सिंग के पिता भी अपनी बेटी को इतिहास रच्ता देख कर बेहक खुश है शिवांगी के पिता सुशीर सिंग ने बताया कि उनका सपना था कि वो पालेट बन कर विमान उडाए हम लोगों को गर्व है कि हमारी बेटी बनारस के साथ ही देश का नाम रोशन करें करने वाली बनारस हिंदु उनिवरस्टी से पढ़ाई पूरी करने वाली कि शिवांगी सिंग ने 2013 से 2016 तक भी एच्यू से ही NCC की ट्रेनिंगी शिवांगी की मा सीमा सिंग घर का कामकाज सम्हालती जबकि भाई मयंक बनारस में बार्वी के स्टूडेंट है सामाने परिवार में रहने के बाद धी आसमान की उचाईया चूरही बेटी की इस उपलब्धी पर पूरे परिवार में खुशी का माहल आज इतना बड़ा दिन है आप लोके लिए और क्या लगता है जो संघर्ष ताव खतम भुआ है अशा संघर्ष तो जीवन में किसी का भी खतम नहीं होता अम तक वो संघर्ष कर रही है देश को बचाने के अपनी सीमा पर तैनात आएगी तो अपने देश को सभी मुसीवत इसे बचाएगी और क्या था तक बच्पन था उसका बहुत अच्छा था उसको कोई चीज की कमी नहीं इसके बाफ निए जो भी इसका डिमांड था सब पूरा करते गए परही जो भी करती कर दा था वो भी किये इस वो इंट्रेस्ट एटी जिए इस पोर्स में भी जाने द पढ़ने में काफी अच्छी थी इसाथ में फोर्स में अच्छी थी फिर एंसी सी में वहां भी उसके जो ते शी उसो बहुत तादीफ करते थे कि इसकी तरह लगी कोई डिल नहीं कर सकता लड़कों से बढ़के यह लगा हम वो कहते लिए बेटा है बेटी नहीं और बाकी तो इसका अपना संघर्ष रही है संघर्ष करते हैं कि इमान जो आया है फ्रांस से उड़ाएगी बहुत ज़्यादा खुशी है उसको व्यक्त नहीं कर सकते ना कि एक तरह से तो खुशी है एक तरह से डर भी है दोनों चीज है ना कि पैदी बार कोई चीज देया मिक 21 और अभी नए चीज है तो टाइम लगेगा सीखने में तो सब्सक्राइब तो मुष्किली था क्योंकि मैंनत करनी पर बेन मैंनत के बिना नहीं पहुचे महते है और उसके बाद वह मेंसा से ब्रिलेंट इस्टुदेंटी रही है तो हमेशा में पढ़ाई लिखाई सब में एक अभी उसका एरपोर्स में मन था उसमें गई है और उसे मौका मिलते जा रहा है वो मौके का सही उप्योग करके अपने आपको और उपर पहुचा होगी अपर बढ़ाने वाली है कितना बड़ा मत्पुन पल है यह बिलकुल अच्छी बात है रफाल पहला पांच रफाल हिं शिवांगी फिलहाल अभी मिग 21 लडाकू विमान को उड़ा रहे और इसी अनुभव के बाद अब राफेल की कमान देने की तैयारी की जा रहे राफेल विमान उडाने की ट्रेनिंग के बाद यह महिला पालिट भी राफेल की 17 गोल्डन एरो स्कौडरन का हिस्सा बनेंगी यही स्कौडर अंबाला एरफोर्स स्टेशन में राफेल विमानों को सम्हाल दी भारती वायु सेनों में सबसे अत्याधुनिक विमान राफेल को उडाने जा रही बनारस के इस बिटिया ने ना सिर्फ अपने माबाप का सीना चौड़ा किया बल्कि बेटियां बेटों से क काम नहीं है यह दिखा कि दिया